नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रता कहा जाता है इतिहास बनते हैं तूटने के लिए आज हर शेत्र में महिलाएं आगे बढ़ रही है और पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है दुनिया बदल रही है वक्त के साथ साथ महिलाओं ने हर शेत्र में अपनी काबिलियत का लोहा मनवाया है लेकिन ये कहते हुए हम उस इतिहास को नहीं भूले हैं जहां से होकर आज महिलाएं यहां तक पहुची है कोई भी अपनी द्रड इच्छा शक्ती और मेहनत के दम पर कठिन से कठिन रास्ते को आसान बना सकता है चाहे वो कोई भी हो हर जगे लोगों ने इतिहास रचा है इसी को चरितार्थ करते हुए तमिलनाणू की सीए भवानी देवी ने इस साल होने वाले टोकियो उलम्पिक का टिकेट हासिल किया है और तलवार बाजी में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतिये तलवार बाज बन गई है भवानी देवी ने समायोजित अधिकारिक रैंकिंग एओ- आर के आधार पर उलम्पिक क्वालिफिकेशन हासिल किया है विश्वर रैंकिंग के आधार पर 5 एप्रेल 2021 तक एशिया, ओशीनिया, शेत्र के लिए दो जगहे थी भवानी फिलहाल 45 वे स्थान पर है और रैंकिंग के आधार पर वो एक स्थान हासिल करने में सफल रहेंगी 27 साल की खिलाडी के आधिकारिक क्वालिफिकेशन पर मुहर 5 एप्रेल को रैंकिंग जारी होने पर लगेगी लेकिन उससे पहले खेल मंत्री किरन रिजीजु ने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने पर भवानी देवी को शुब कामनाई दी रिजीजु ने ट्वीट कर कहा भार्तिये तलवारबाज भवानी देवी को बदाई जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है वो इस उपलभधी को हासिल करने वाली पहली भारतिये तलवारबाज बन गई है भवानी देवी को मेरी शुब काम नाए जानकारी देते चलें कि इससे पहले आठ बार की राष्ट्रिय चैंपियन भवानी देवी रियो उलम्पिक के लिए क्वालिफाई करने में नाकाम रही थी उन्होंने इसके बाद उलम्पिक के सपने को पूरा करने के लिए इटली में कोच निकोला जानोटी से प्रशिक्षन लेना जारी रखा और अब कहीं जाके कमाल किया है इस उपलब्धी पर एनमेफ न्यूज भी भवानी देवी को शुब कामनाएं देता है झाल झाल झाल